दोस्तों क्या आपका पता है डॉल्फिन, मेढग, गेंगा, जिराफ कैसे सोते हैं? नहीं पता तो चलो हम इस वीडियो में जानते हैं तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं जिराफ जिराफ के सोने का तरीका एकदम अलग है वो थोड़े-थोड़े अंतराल पर सोता है एक बार में पांच मिनट से जादा ने सोता एक साथ जादा से जादा तिस मिनट तक निन लेता है जिराफ खड़ा-खड़ा ही सोता है जबकि जिराफ के बच्चे अपने गर्दन घुमा के सोते हैं जिराफ 24 घंटे में 3-4 घंटे ही सोते हैं डॉल्फिन डॉल्फिन का सोने का एक अपना ही अंदाज है वो सोते वक्त दिमाग का आधा हिस्ता बंद करके सोता है और आधा हिस्ता अपने पहरेदारे में लगा देता है और हर घंटे में बारी-बारी से एक आँख खोल कर खत्रों को भावती है और जब भी उसे कोई खत्रा मेहसुस होता है तब वो पानी से उपर चला आता है और वो दुबारा गहराई तक नहीं जाती है मेधक असल मेधक सर्दियों में सित निंद्रा में चला जाता है तुम्हें जानकर हैरानी होगे कि वह सर्दियों के समय मेधक अपने कुछ जरूरी अंगों को छोड़कर बाकी सभी को बर्फ कर लेता है जैसे सांस लेने को सिस्टम को छोड़कर बाकी पूरी सरीर को बर्फ की तर ज रखी जा सके और लाइन में जो बतक है बीच में होती है वो दोनों अपने आख बंद करके अराम से सोते हैं उद्भिलाव जानवरों की दुनिया में एक और बहुत प्यारे से निन लेने का तरीका उद्भिलार का होता है यह समुद्री जीव समुद्र में समुध में एक साथ तेरते हुए सोते हैं वो भी एक दुसरे के हाथ पकड़ कर ताकि बिझण न जाएं उत्री अमेरिका में पाई जाने वाले उद्भिलार आम तोर पर 18-27 किलो वजन के होते हैं वहां उसे काफी सम्मान दिया जाता है वाल्रस वाल्रस यानि दरियाए गोड़ा इसमें एक ब सकते हैं चता हैं गोंगा कितनी देर तक सो सकता है दस दिन पंदरा दिन महीना दिन एक साल आपको बता दो कि घंगा तीन साल तक सोख जाए तो वह जिंदा-रहने के लिए अपने सरीह को अंदर चुपा कर तीन fTIN साल तक नींद की अवस्था झाल झाल